टाइमर चालू होते ही सभी सलाद को प्रमोद जी एक तरफ़ ढकेल दिए हैं और जुट चुके हैं मछली और चावल में। तो देखना है कि आज प्रमोद जीतते हैं कि पवन जीतते हैं। AMAZING ALLAHABADI यूट्यूब चैनल में सभी दर्शकों का स्वागत है। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं सामने प्लेट में fish carry और चावल लगा हुआ है। मतलब आज जो चैलेंज होने चल रहा है, मछली करी और चावल खाने का चैलेंज होने चल रहा है। यह चैलेंज कैसे लगेगा, ये पवन जी से मिलकर बात करते हैं।
AMAZING ALLAHABADI यूट्यूब चैनल में सभी दर्शकों का स्वागत है। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं यहाँ पर fish carry और राइस लगा हुआ है। तो आज हमारा fish curry rice eating challenge है और इस चैलेंज में हमारे साथ बैठ चुके हैं प्रमोद जी। तो देखते हैं जो भी फर्स्ट आएगा वो एक हज़ार रुपये की राशि ले जाएगा। तो प्रमोद जी कंप्लीट हो जाएगा ना? खाली कर देंगे। तो प्रमोद जी आज कह रहे हैं खाली कर देंगे, तो देखते हैं कौन पहले खाली करता है और कौन एक हज़ार रुपये की राशि लेकर जाता है।
तो देर न करते हुए हम चाहेंगे टाइमर चालू कर दिया जाए।
और एक हज़ार रुपये यहाँ रख दिया जा रहा है। जो भी जीतेगा वो एक हज़ार रुपये की राशि ले लेगा।
तो देर न करते हुए टाइमर चालू किया जाए और यहाँ पर टाइमर चालू हो चुका है और टाइमर चालू होते ही सभी सलाद को प्रमोद जी एक तरफ़ ढकेल दिए हैं और जुट चुके हैं मछली और चावल में। बहुत गजब। और प्रमोद जी इस समय शुरू से ही एक्सीलेटर जब भी आते हैं, प्रमोद जी जब भी आते हैं शुरू से ही एक्सीलेटर लगा देते हैं और उस एक्सीलेटर को लास्ट तक ले जाते हैं जहां से चैलेंज समाप्त होता है। तो देखना है कि आज प्रमोद जीतते हैं कि पवन जीतते हैं और जो जीतेगा एक हज़ार रुपये का नगद पुरस्कार पाएगा। और प्रमोद जी देखिएगा कांटा बचाकर खाना है, क्योंकि कांटा घाटा लगा देता है। बहुत गजब। और जैसे कि आप लोग देख रहे हैं मछली का पहाड़ बना रहे हैं पवन जी अपने प्लेट में। उस पहाड़ को देखिए कितनी देर में तोड़ते हैं, फोड़ते हैं, जबकि प्रमोद बहुत ही गजब सूझबूझ से मछली और चावल का आनंद ले रहे हैं। और इस आनंद के साथ हमको लग रहा है कि प्रमोद जी जीत हासिल कर लेंगे, लेकिन जो हाई वोल्टेज वाली बाइट है पवन जी लगा रहे हैं, उस बाइट का जवाब प्रमोद जी नहीं दे पा रहे हैं।
अब हमने बिठाना है, जीतना है जीतना है।
जीतना है तो जीतना है, लेकिन यहाँ पर जो आपकी हाई वोल्टेज वाली बाइट है उसके आगे शायद प्रमोद न टिक पाए, लेकिन प्रमोद भी हाई वोल्टेज वाली बाइट मार रहे हैं और इस हाई वोल्टेज की बाइट के साथ शायद आपको हराना चाह रहे हैं। तो पवन जी जो बाइट आप ले रहे हैं शायद और प्लस पॉइंट वाला बाइट लेना पड़ेगा।
भैया हम प्लस वाला ही ले रहे हैं।
बहुत गजब। और
कोई भी चैलेंजर माइनस वाला नहीं लेता कभी भी।
जैसे कि देख रहे हैं प्रमोद जी अभी सलाद एक तरफ़ रखते जा रहे हैं, उसको अकेले सलाद खाएँगे, सलाद का मज़ा लेंगे। और इस समय आधे से ज़्यादा प्रमोद जी चावल समाप्त कर चुके हैं लगभग। और पवन जी के थाली में तो लगभग लगभग बहुत कम ही बचा हुआ है। बचा है तो सिर्फ़ मछली वाला पहाड़, और इस पहाड़ से लड़ना होगा अगर जीतना होगा तो।
जीतना क्यों नहीं है जीतना ही है भाई।
प्रमोद जी को थोड़ा सा अब स्पीड लेकर चलना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर प्रमोद जी के साथ पवन जी बैठे हैं तो पवन जी फुल पावर में बैठ चुके हैं और प्रमोद जी का एक्सीलेटर थोड़ा सा डाउन होता नज़र आ रहा है और इस एक्सीलेटर को प्लस करना पड़ेगा। और अब नहीं लगता है कि प्रमोद जी हार मानेंगे, क्योंकि प्रमोद जी के पास केवल दो पीस स्लाइस बची हुई है मछली की और थोड़ा सा चावल बचा हुआ है, जबकि अभी पवन जी के पास मछली की पीस काफ़ी बची हुई है। और जो स्पीड से पवन जी चल रहे हैं वो स्पीड जीत की ओर अग्रसर हो सकता है अगर पवन मछली के इस अंबार को नहीं तोड़ेंगे तो। अगर अगर इस अंबार को तोड़ देंगे तो जान के चलिए प्रमोद जी हार जाएँगे, अगर नहीं तोड़ेंगे तो ये हंड्रेड परसेंट तय है कि पवन जी को हारना यह पड़ सकता है, क्योंकि प्रमोद जी के प्लेट में मछली नाम की चीज़ नहीं रह गई है, सब भाग गई है तालाब में।
तोड़ लेंगे तो।
देखते ही देखते तीन मिनट पैंतालीस सेकंड का सफ़र तय कर चुका है टाइमर, और इस तीन मिनट पैंतालीस सेकंड में अभी पवन जी के थाली में काफ़ी मछली पड़ी हुई है और प्रमोद जी के थाली से पूरी तरह मछली गायब हो चुकी है। बचा है तो सलाद और चावल मछली करी। बहुत गजब। और प्रमोद जी बार बार पवन जी को देख के मुस्कुरा रहे हैं, क्या बात है भाई। अभी जो बात है अभी थोड़ी देर बाद बताएँगे कि क्यों मुस्कुरा रहे थे। तो यहाँ पर देखना यह है कि जीत किसके तरफ़ जाती है, एक हज़ार रुपये किसके जेब में जाता है। और ऐसा लग रहा है कि प्रमोद की टंकी फुल हो चुकी है। उस टंकी में बहुत कसक्कत से जा रहा है, मशक्कत से जा रहा है, लेकिन अगर जीतना है तो आपको <laughs> अगर जी यही देख के प्रमोद जी हंस भी रहे हैं।
अपनी भी टंकी फुल हो गई भाई।
और टंकी ओवर हो चुकी है पवन जी की भी। और लेकिन देखना है कि जीत किसकी तरफ़ जाती है। हमको नहीं लगता है कि अब जीत पाएँगे पवन जी, क्योंकि अभी मछली भी बची है और चावल भी, सलाद भी, सब चीज़ बचा हुआ है, जबकि प्रमोद के थाली में सलाद भी चावल में मिक्स हो के घूंघट काट के बैठा हुआ है।
भैया प्रमोद है। प्रमोद जी ही जीतेंगे भैया आप। आप इतना हो गई है।
पाँच मिनट तीस सेकेंड के इस सफ़र में प्रमोद जी के थाली में केवल तीन चार बाइट बचा हुआ है, जबकि अभी पवन जी के थाली में काफ़ी मछली और चावल का भंडार है।
और काफ़ी हैवी है यार।
और मुँह से निकल कर भाग जा रही है मछली इनके।
अंदर नहीं जाना चाह रहे तो क्या करें?
बहुत गजब। और प्रमोद जी थोड़ा सा और स्पीड दिखाए और बहुत जल्दी जीत कर दिखाइए। पवन जी एकदम हारने के कगार पर पहुँच चुके हैं और प्रमोद जी पूरी तरह से जीतने के कगार पहुँच चुके हैं। केवल दो बाइट दो बाइट, एक हज़ार रुपए जेब में।
बहुत ज़्यादा हैवी है यार। अब एक्सल पावर लग
और देखते ही देखते प्रमोद पूरी तरह से जीत हासिल कर लिए और पवन देखते ही रह गए। तो प्रमोद जी पूरी तरह से एकदम प्लेट को साफ़ करके बैठ चुके हैं और बार बार पवन जी के थाली में और पवन जी को देख के मुस्कुरा रहे हैं भाई।
काफ़ी हैवी चैलेंज था। और और पिछली हार का बदला भी ले लिए हैं।
और पिछली हार का बदला ले लिए हैं। इस सात मिनट के सफ़र में पवन जी हार चुके हैं और प्रमोद जी जीत चुके हैं।
और जो मछली थी काफ़ी हैवी हो गई थी और एक्सीलेटर लगाए तो आप लोगों ने देखा, लेकिन थोड़ा सा ज़्यादा
एक्सीलेटर का नाम सुनकर प्रमोद मुस्कुरा रहे हैं कि एक्सीलेटर लगा होता तो हम कैसे जीतते। लेकिन प्रमोद भी, भी एक बहुत अच्छे चैलेंजर हैं।
हाँ थोड़ा ज़्यादा ताव में आ गए थे, हैं, कि हमने सोचा था कि प्रमोद को हराएँगे हराएँगे, यही बात सुन के लगता है प्रमोद जी खुंदक में आ गए और ज़्यादा एक्सल पावर लगा दिए।
तो प्रमोद जी इसी बात से हमको लग रहा है कि बार बार देख के मुस्कुरा रहे हैं।
प्रमोद जी आए, हौसला दिखाए, प्रमोद जी का धन्यवाद करते हैं और इनको इनाम की राशि कैश देते हैं।
तो जैसे कि आप लोग देख रहे हैं प्रमोद जी एकदम आंधी और तूफ़ान बन गए थे इस मछली और चावल में।
हाँ।
तो पैसा पा गए भैया? पूरा है ना?
तो जीते हैं तो मुस्कुरा के जीते हैं प्रमोद जी।
लेकिन हम ये मुस्कुराहट का कारण जानना चाहते हैं। इनको देख के बार बार मुस्कुरा क्यों रहे हैं? अच्छा हाँफ रहे थे। मतलब इतना तेज़ी लगा दिए हाँफने लगे थे। तो चलिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
और आप लोग भी कमेंट करके बताइएगा हमारी कितनी एक्सल पावर थी और कहाँ तक हम चैलेंज को एक्सेप्ट किए।